आपके पास आपका डेबिट या क्रेडिट कार्ड तो जरूर होगा, जिस पर वीजा, रुपे, मास्टर कार्ड या मेस्ट्रो लिखा होगा या उसका लोगो बना होगा। क्या आपने कभी सोचा है कि इन सब का क्या मतलब होता है और इन सब कार्ड्स के बीच क्या अंतर होता है और आपके लिए कौन सा कार्ड बेहतर है? नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में, जहां पर आपको नॉलेजेबल और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने को मिलती हैं। अगर आप सही और पूरी जानकारी वाली वीडियोस देखना पसंद करते हैं तो बेल आइकन दबाकर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि इस चैनल पर अपलोड होने वाली नई नई वीडियोस के नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचते रहें। दोस्तों, आज की इस वीडियो के माध्यम से बैंक से आपको अलग अलग नाम और लोगों के साथ मिलने वाले डेबिट या क्रेडिट कार्ड के फायदे और उनके बीच के अंतर को समझाया गया है, जिसे समझने के बाद आपको अलग अलग कार्ड्स की सही जानकारी मिलेगी और अपने लिए डेबिट या क्रेडिट कार्ड लेते समय आप सही कार्ड का चुनाव कर पाएंगे। वीडियो में दी गई पूरी जानकारी को सही से समझने के लिए आपको बस पूरा वीडियो ध्यानपूर्वक देखना होगा। तो आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। भारत में मुख्यतः पांच प्रकार के डेबिट कार्ड उपलब्ध हैं: RuPay debit card, Visa debit card, Master debit card, Maestro debit card और contactless debit card. RuPay, Visa, Master इत्यादि पेमेंट गेटवे प्रोवाइड करने वाली कंपनी है। ये एक तरह से दो बैंक के बीच मीडिएटर के तौर पर कार्य करते हैं। इन सभी कंपनियों के पास अपना पेमेंट गेटवे सर्वर होता है। आप जब भी किसी को पैसे ट्रांसफर करते हैं तो इन कंपनीज के जरिए ही दूसरों तक पहुंचता है, जिसके लिए ये फीस भी चार्ज करते हैं। एक पेमेंट गेटवे सर्वर के वैसे तो कई काम होते हैं, लेकिन मुख्यतः इसका काम ट्रांजैक्शन प्रोसेस करना होता है, जिसमें आपके एटीएम से पैसे निकालने से लेकर कार्ड से ऑनलाइन खरीदारी तक सभी तरह के ट्रांजैक्शन शामिल होते हैं। इसका लगभग विश्व के सभी बैंकों के साथ समझौता होता है। आइए अब विस्तार से इन कार्डों के फायदे और इसके बीच के अंतर को भी समझ लेते हैं। RuPay debit card. RuPay debit card एक इंडियन डोमेस्टिक कार्ड है, जिसे National Payments Corporation of India यानी कि एनपीसीआई ने 2012 में लॉन्च किया। भारत में 90 प्रतिशत ट्रांजैक्शन घरेलू होती हैं। रुपे कार्ड को इन लेन देन पर आने वाली लागतों को कम करने के लिए शुरू किया गया था, जो कि अंतर्राष्ट्रीय कार्ड्स के प्रभुत्व के कारण अधिक थे। वर्तमान में यह कार्ड भारत में और विदेशों में जहां रुपे का टाई अप होता है वहां स्वीकार किया जाता है। अगर आपको कार्ड का इस्तेमाल सिर्फ भारत में ही करना है तो रुपे कार्ड बेहतर होगा। भारत से बाहर पैसे भेजने या किसी इंटरनेशनल कंपनी को भुगतान करने के लिए यह कार्ड उपयुक्त नहीं है। भारत में बने होने के कारण इस कार्ड का इस्तेमाल करने पर आपकी जानकारी भारत में ही रहती है और डेटा चोरी का डर भी नहीं रहता है। इस प्रकार इस कार्ड का इस्तेमाल सुरक्षित माना जाता है, क्योंकि इसका संचालन भारत के सर्वर से ही होता है। यही कारण है कि रुपे कार्ड से भुगतान की स्पीड भी ज़्यादा होती है। इस प्रकार यह एक देसी पेमेंट गेटवे है, जिसकी मदद से कम लागत और कम समय में भारत के अंदर ट्रांजैक्शन की जा सकती है।
अब जान लेते हैं वीज़ा डेबिट कार्ड के बारे में। Visa डेबिट कार्ड, यदि आपके कार्ड के ऊपर वीज़ा लिखा है तो यह Visa card है। यह कार्ड अमेरिकन कंपनी द्वारा संचालित किया जाता है। यह राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दोनों जगह काम आता है, लेकिन इस पर निश्चित शुल्क देना होता है। वीज़ा एक ग्लोबल पेमेंट टेक्नोलॉजी कंपनी है, जिसका मुख्यालय कैलिफोर्निया के सेंट फ्रांसिस्को में है। यह कंपनी अपने कार्ड धारकों को वीज़ा क्रेडिट या डेबिट कार्ड प्रदान करती है। इसका अधिकतर इस्तेमाल अंतर्राष्ट्रीय लेन देन के लिए किया जाता है। अगर दुनिया में सबसे ज़्यादा किसी कार्ड का इस्तेमाल किया जाता है तो वह Visa card है। अगर आप ज़्यादातर विदेशों में ट्रैवल करते हैं तो आपके लिए Visa card ही सबसे बेहतर होगा, क्योंकि इस कार्ड की मदद से विदेश में विदेशी मुद्राओं का लेन देन आसान हो जाता है। Visa card की भी कैटेगरी होती है, जैसे कि क्लासिक, गोल्ड, प्लेटिनम आदि। इनमें से प्लेटिनम Visa card से हम जिस देश में हैं वहाँ के एटीएम का यूज कर वहाँ की मुद्रा निकाल सकते हैं। प्लेटिनम Visa card पर चार्ज और सुविधाएं साधारण Visa card से बेहतर मिलती हैं। भारतीय बैंकों द्वारा जारी किए गए डेबिट कार्ड में वीज़ा सबसे लोकप्रिय भुगतान गेटवे में से एक है। अब बात कर लेते हैं मास्टर कार्ड के बारे में। Master card master card incorporation के अंतर्गत आता है। यह एक मल्टीनेशनल फाइनेंस सर्विसेज कॉरपोरेशन है। यह भी एक अमेरिकन कंपनी द्वारा संचालित किया जाता है, जिसका हेड ऑफिस न्यूयॉर्क में है। इस कंपनी की स्थापना 1979 में इंटर बैंकिंग ट्रांजैक्शन के लिए हुई थी। मास्टर कार्ड और Visa card में कोई खास अंतर नहीं है। मास्टर कार्ड के फायदे और उपयोग भी लगभग Visa card जैसे ही होते हैं। अब जान लेते हैं मेस्ट्रो डेबिट कार्ड के बारे में। यह एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था द्वारा चलाई गई डेबिट कार्ड सेवा है, जिसकी शुरुआत सन उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई थी। यह मास्टर कार्ड डेबिट कार्ड के समान ही है। इसका उपयोग दुनिया भर के एटीएम में और ऑनलाइन खरीदारी के समय भुगतान के लिए किया जाता है। घरेलू और इंटरनेशनल पीओएस आउटलेट पर भुगतान के लिए मेस्ट्रो डेबिट कार्ड स्वीकार किया जाता है। ये कार्ड अपने अत्यधिक सुरक्षित भुगतान प्लेटफॉर्म के लिए जाने जाते हैं। अब बात करते हैं contactless डेबिट कार्ड के बारे में। ये card built in radio frequency module के साथ आते हैं, जो आपको मशीन पर कार्ड लहराते हुए भुगतान करने की सुविधा देते हैं। contactless कार्ड का इस्तेमाल पीओएस टर्मिनल्स पर किया जा सकता है। इसके माध्यम से की गई डिजिटल पेमेंट सुरक्षित रहती है और यह कैशलेस भुगतान के लिए सही होता है। इसका ज़्यादा उपयोग छोटी पेमेंट के लिए किया जाता है। यदि कहीं पेमेंट करते समय आप अपने एटीएम या क्रेडिट कार्ड का पिन भूल गए तो contactless कार्ड से 2000 तक की पेमेंट कर सकते हैं। इसके लिए आपको पीओएस मशीन में कार्ड डालने की जरूरत नहीं होती। जिस कार्ड में यह सुविधा होती है उसके ऊपर वाईफाई नेटवर्क का एक लोगो बना होता है। contactless कार्ड में एक चिप लगा होता है, जिसके साथ में मैग स्ट्रिप और एनएफसी एंटीना लगा होता है। एनएफसी एंटीना contactless ट्रांजैक्शन के लिए काम आता है। चिप का इस्तेमाल पीओएस मशीन से स्वाइप करने और एटीएम मशीन से कैश निकालने के लिए किया जाता है। इस प्रकार दो हज़ार रुपये तक के सभी भुगतान सिर्फ एक टैप से बिना पिन के किया जा सकता है। यह डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा देने की दिशा में किया गया एक अच्छा प्रयास है। आपके लिए यह जानना बहुत जरूरी है कि आपके लिए सबसे फायदेमंद कार्ड कौन सा है। किसी भी एक कार्ड को सबसे अच्छा या सबसे खराब कहना सही नहीं होगा, क्योंकि हर कार्ड के अपने अलग अलग फायदे और महत्व हैं। दरअसल आपको कौन सा कार्ड लेना चाहिए यह आपकी जरूरतों पर निर्भर करता है।
क्योंकि सबकी ज़रूरतें अलग अलग होती हैं और अलग अलग ज़रूरतों को पूरा करने के हिसाब से अलग अलग फीचर्स वाले भिन्न भिन्न कार्ड बनाए गए हैं। अब चुनाव आपको करना है कि कौन सा कार्ड आपकी ज़रूरतों को पूरा करता है। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। इस प्रकार आज की वीडियो में आपने ATM card, इसके प्रकार अलग अलग कार्ड के उपयोग और विशेषताओं के बारे में जाना। तो अगली बार जब भी आप ATM card के लिए अपने बैंक में अप्लाई करें तो उस कार्ड के लिए अप्लाई करें जो आपकी सभी ज़रूरतों को पूरा करता हो। दोस्तों, वीडियो के अंत में आपसे एक छोटा सा और बहुत महत्वपूर्ण सवाल कि क्या आपको ये वीडियो पसंद आई है? तो वैसे तो मुझे पूरा भरोसा है कि वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और अगर मेरा सोचना सही है तो वीडियो में दी गई जानकारी और जानकारियाँ इकट्ठा करने में की गई हमारी मेहनत के लिए वीडियो को लाइक ज़रूर करें। इस तरह की और भी नॉलेजेबल वीडियोस देखने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक का इस्तेमाल करें। दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नई जानकारियों के साथ। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।